साथियों अगर आपके सामने मैं एक नंबर रखतू जो कि है 369 तो आपको इसे देखकर क्या समझाएगा जाहिर से बात है आप इसे महजिक नंबर ही कहेंगे या कुछ लोग जो थोड़े ज्यादा जानकार होंगे वो इसे थोड़ा तोड़ मरोड के बताएंगे कि ये एक natural number है या ये एक irrational number है ऐसा ही कुछ है ना बट अगर मैं आप से कहूँ कि ये number सिर्फ एक number नहीं है बलकि ये ऐसा powerful number है जो आपकी life को change कर सकता है तो क्या आपको यकीन होगा I think no लेकिन ये सच है साथ को जी हाँ और आज हम इसी सच के बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो में अगर साथियों आप भी हैं 369 के सच से अंजान और जानने में उत्सुक कि क्या है इसके पीछे का रहसे कौन सी शक्ति हैं जो 369 के पीछे काम कर रही है तो जुड़े रहिए आज के इस वीडियो में मेरे साथ end तक क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो में जो 369 के पीछे कर सच बताने जा रही हूं I am sure वह अपसे पहले आपने किसी वीडियो में नहीं सुना होगा लिकिन हां आपको करना क्या होगा आपको इस वीडियो को पूरा अंतितव देखना होगा और उसको अपनी लाइफ में अप्लाई करना होगा जैसे ही आप 369 फॉर्मूला को अपन होते हैं आपका अपने चनल पर अगर आप इस चनल पर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही इस चनल को सब्सक्राइब कर लिजे और सब्सक्राइब बटन के साथ बनी बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजे ताकि आपकी आने वाली कोई भी व इसे एक महान साइन्टेस्ट ने बनाया है। दरसल क्रोशिया देश के एक बेहदी महान साइन्टेस्ट है। जिनका नाम था निकोला टेसला। इनके बारे में तो आप सभी ने सुना ही होगा। आप सभी ने तेसला साहब को साइंस की कताबों में जरूर देखा होगा. इलेक्रिसिटी और करंट में इंट्रेस्ट होने के साथ थी इनका इंट्रेस्ट नमबर्स में भी था. इन्हें नमबर्स में महारत हासिल थी. 369 के पावर के बारे में इन्होंने ही लोगों को बताया था. इनका मानना था कि जो व्यक्ति 369 के रहसे को समझ लेगा, उसके हाथ में मानों ब्रह्मान की चाबी आ जाएगी. आखिर इन नमबर इतना रहसे में क्यों है? आप सभी ये सोच रहे होंगे कि बहला 3 डिजिट के इस नमबर में ऐसा क्या चुपा हुआ है, जो आपको नहीं दिखाए दे रहा है? आईए इस वीडियो में मैं आपको इस नमबर के रहसेओं से वाकिफ कराती हूँ. और मैं आपको बताऊंगे कि ये नमबर आपको कैसे सक्सेस दिलाएगा? साथियो केसला ने ये रिसर्च की थी कि हमारे आसपास जो भी चीज़े हैं, वो सब इक एनरजी है. अगर हमें इस यूनिवर्स को जानना है, देन हमें इस यूनिवर्स को frequency, vibrations की फॉर्म में देखना होगा. हम humans अपने thoughts में कुछ भी create कर सकते हैं, thoughts ही things हैं, हम कुछ भी scientific way में create and manifest कर सकते हैं. इसके लिए वैसे तो काफी सारे techniques हैं, बट एक बहुत ही famous technique है, 369 manifestation technique, यह बहुत ही powerful technique है. चलिए अब देखते हैं कि इस technique को perform कैसे करना है, यह technique आपको 3 steps में perform करनी है, इसके लिए सबसे पहले आपको mind में सोचना है, जो आप हासिल करना चाहते हैं, फिर वो कुछ भी हो, पस अपने mind में एक बार सोचें, और जब आप morning में उठें, तो कुछ भी करने से पहले, बि present time के हिसाब से लिखें, ऐसे लिखें जैसे आपने उन चीजों को पा लिया है, suppose अगर मैं डॉक्टर बनना चाहती हूं, तो मैं उस wish को ऐसे लिखूंगी, जैसे कि मैं एक डॉक्टर बन चुकी हूं, once you are done writing, उसके बाद आप खुद को 17 seconds दें, और अपने wish पर 17 seconds के लिए focus करें, आपको उसको 369 पैटर्ण में करना है, यानि हर रोज सुभा तीन बार आपको ये process फॉलो करना है, फिर दो पहर में आपको इसे करना है, मगर दो पहर में इसको आपको 6 बार करना है, इसके बार नाइच में आपको इसको करना है, और इस बार आपको ये 9 बार करना है कि पूरा प्रोसेस आपको टोटल 33 दिनों तक या फिर 45 डेस तक फॉलो करना है एंड देन उसके बाद आप जरूर सक्सेस्फूल होंगी यह गारंटी है बट ऐसा भी नहीं है कि बस सोच लेने से या लिख देने से आपकी विश पूरी हो जाएगी विश को पूरा करने के लिए आपको हार्ड वर्क और डेडिकेशन की नीड तो होगी ही यह टेकनिक बस आपको फोकस रखने में हेल्प करती है सो आपके एक्शन बहुत ज्यादा मैटर करते हैं आपकी सक्सेस में उम्मीद है कि आप मेरी बात समझ गई होंगे आपको ये वीडियो कैसर लगा साथियों मुझे कॉमेंट में अपनी राय जरूर बताएगा अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले